भक्त्या माम अभिजानाति यावन्यश्चास्मि तत्वता ततो माम तत्वतो ज्ञात्वा विशते तदनंतरम। भक्ति से भगवान को जाना जा सकता है। किसी भी व्यक्ति को आपको जानना हो तो उसके संपर्क में आना पड़ेगा। ये सीआईडी वाले क्या करते हैं? इंटेलिजेंस ब्यूरो वाले क्या करते हैं? ये किसी व्यक्ति को जानने के लिए, किसी बदमाश को जानने के लिए, किसी सीरियल किलर को जानने के लिए, पकड़ने के लिए पहले उसके संपर्क में आते हैं, किसी भी रूप से। मित्र बन के, पड़ोसी बन के, वेश बदल के, या उसके जैसा वेश धारण करके, या वो जहाँ पर सैलून पे जाता है उस सैलून पे बैठ करके उसकी जैसी कटिंग कराते हैं कि कोई तरह से इसकी मेरी बात शुरू हो जाए तो ये अपना भेद खोले कि वास्तव में चक्कर क्या है, कितना जाल फैला रखा है। तब जान जाते हैं तो उसको पकड़ लेते हैं, फिर छोड़ते नहीं। ऐसे ही भक्त जान जाता है, भक्ति करके, प्रेम करके प्रभु को, फिर प्रभु के चरणों को नहीं छोड़ता। फिर लाख कोई उसके सामने भ्रम उपस्थित करे, वो भ्रम उससे परे रहते हैं, सारे भ्रम गिर जाते हैं उसके। इसी प्रकार से है, अहंकार नहीं जानने देता उस साकार स्वरूप को, भगवान श्री कृष्ण को। इसमें अहंकार को बड़ी क्षति होती है कि कृष्ण और हमारे जैसे देहधारी और वो परमेश्वर, देवकी का पुत्र, ग्वालों के साथ गाय चराने वाला, छोटे मोटे राक्षसों को मारा तो क्या हो गया? कोई भी मारता है। अरे युद्ध में लाखों लोगों लोग मरते हैं, मारने वाले मारते हैं, बम फेंक देते हैं। जापान में लाख आदमी मर गए, एक बम ब्लास्टिंग हुआ एटम से, तो क्या हो गया? देव की पुत्र है तो क्या वो कोई परमेश्वर है? तो ऐसे असुर बुद्धि वाले लोग नहीं पहचान पाते हैं, क्योंकि भक्ति प्रेम उनके हृदय में नहीं है, भगवान के प्रति श्रद्धा नहीं है, तो कैसे पहचाने? तो भगवान ने यह स्पष्ट किया है, एक जगह नहीं जगह जगह, कि मैं तुम सबका बाप हूँ, तो ओरिजिनल बाप हूँ तुम्हारा। मेरी पूजा करो, मेरी शरण में आओ, मुझे प्रसन्न करो, मुझे प्रसन्न करने के कर्तव्य करो, तो तुम्हारा कल्याण है, तो मैं तुमको गोदी में उठाऊँगा, वरना डोलोगे संसार में भटकते तड़पते दुखों में।
बार बार ये जन्म मरण जरा व्याधि में पड़ते रहोगे, डोलते रहोगे, हज़ारों माताओं के गर्भ में जाओगे, बाहर निकलोगे, रोओगे, चिल्लाओगे, दूध पियोगे, फिर बड़े होगे, फिर बॉल खेलोगे, खिलौने खेलोगे, फिर एक ब्याह रचाओगे, फिर बच्चे पैदा करोगे, फिर कमाने जाओगे, फिर बुढ़ापा आएगा, फिर मरोगे, वही कर्म करोगे बार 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 बार। नहीं, इससे मोक्ष, इससे मुक्त होने के लिए भगवान उपाय बतला रहे हैं, विधि बतला रहे हैं। ये भागवत गीता का ज्ञान है। जो इससे वंचित रहता है वो संसार में फंसा रहता है। जो इसकी शरण ले लेता है इस ज्ञान की, वो भगवान को पहचानने लगता है, भगवान की ओर जाने लगता है, चला जाता है एक दिन। शरीर तो गिरेगा, इस शरीर को त्याग के सीधे ही भगवान के धाम को जाए, वो व्यक्ति परम है, वो व्यक्ति महान है, वो महात्मा है, वो धर्मात्मा है। क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शाश्वत शांति में, उसको ही शाश्वत शांति मिलती है। इटर्नल पीस, परमानंद। इटर्नल पीस, पीस में शांति होती है, इसका अनुभव करो कभी। आप थोड़ा पीसफुल बैठ जाओ, कितनी शांति मिलती है, कितना आनंद मिलता है। पीसफुल बैठने में कितना आनंद मिलता है। पीस नाम ही, शांति नाम ही आनंद का है। जहाँ अशांति है वहाँ आनंद ले सकते हो आप। आपका मन अशांत है, परिवार अशांत है, आप अशांत हैं, या देश अशांत है, तो आनंद ले सकते हो आप। ऐसे ही अशांत अवस्था में आदमी को आनंद नहीं मिलता, लेकिन शांत अवस्था में आनंद का अनुभव होता है, चाहे वो सांसारिक स्तर पर और कुछ समय के लिए होता है। लेकिन आध्यात्मिक शांति, शाश्वत शांति, शाश्वत आनंद को कहा है। शाश्वत शांति निगच्छति, को शाश्वत आनंद का अधिकारी बन जाता है। क्षिप्रम शीघ्र ही, क्षिप्रम भवति धर्मात्मा, मेरी शरण लेकर के एक दुराचारी व्यक्ति भी शीघ्र ही कुछ ही समय में उसकी श्रद्धा के अनुसार, उसके प्रेम के अनुसार व्यवहार, वो शीघ्र ही धर्मात्मा बन जाता है, यानी शुद्ध भावना भावित हो जाता है, भगवत भावित हो जाता है, कृष्णा कॉन्शियसनेस में प्रवेश कर जाता है और शाश्वत शांति को प्राप्त कर लेता है, इटर्नल पीस को प्राप्त कर लेता है, परम आनंद को प्राप्त कर लेता है।
हे कुंती के पुत्र अर्जुन, तू घोषणा कर दे कि मेरा भक्त का कभी नाश नहीं होता। क्यों कह रहे हैं भगवान? भगवान कह रहे हैं कि कोई देवताओं के भक्ति करता है, कोई मनुष्यों की भक्ति करता है, कोई भूत प्रेतों की भक्ति करता है, इनका नाश होता है। ये आदि अंत वाले हैं। इनका जन्म होता है, फिर मरते हैं, नष्ट हो जाते हैं। लेकिन मेरे भक्त का कभी नाश नहीं होता। मेरा भक्त शाश्वत रूप से मेरे धाम का वासी बन जाता है। क्षिप्रम भवती धर्मात्मा शश्वत शांति निगच्छति कौनते प्रतिजानी न मे भक्ता प्रयच्छति। फिर ये दुराचारियों में कितना भी दुराचारी हो, भगवान की शरण में आएगा तो उसको ये फल मिलेगा, भगवान का धाम मिलेगा। भगवान की शरण में चाहे स्त्री हो, चाहे कोई पाप योनि चांडाल हो, या कोई वैश्य बिजनेसमैन हो, वैश्य ही क्यों ना हो, या बिजनेसमैन कहते हैं कि अरे महाराज कहाँ टाइम हमारे पास, इतना कारखाने चला रहे हैं, कहाँ तुम कहाँ गए हैं। भगवान का भजन करो, भगवान का ध्यान करो, जागृत होकर के सब काम करो, जैसे कर रहे हैं करने दीजिए। हमको मतलब है पैसे से, हमको मतलब है प्रतिष्ठा से, हम संसार के सबसे धनी बन जाएं। क्या करना है हमको भजन का और भगवान का? तो फंसे हुए हैं वो। <clears throat> लेकिन भगवान कहते हैं कि जो बिजनेस क्लास है, वैश्य है, वो अपना सारा कारोबार चलाते हुए भी मुझे प्राप्त कर सकते हैं। छोड़ना कुछ नहीं है, छोड़ना कुछ नहीं है। संसार में रहते हुए ही भगवान को प्रसन्न करना है। तो क्या बिजनेस करते हुए क्या भगवान को प्रसन्न नहीं कर सकते? याद नहीं कर सकते? उनका ध्यान नहीं रख सकते? जागृत नहीं रह सकते? अचेतन हो जाते हैं। अचेतन होकर रहोगे तो अचेतनता में आपको आपकी अधोगति है, चैतन्यता में ऊर्ध्वगति है। चैतन्य होकर जीवन जियोगे तो ऊपर की गति को प्राप्त करोगे और अचेतनता में जियोगे तो नीचे की गति को प्राप्त करोगे। और प्रभु के बनकर संसार में व्यापार करोगे तो प्रभु के हो जाओगे, व्यापार करते करते भी और शरीर त्यागने के बाद भी भगवान के धाम में जाओगे। भगवान कहते हैं कि <clears throat> मामी पार्थ व्यपाश्रित्य अपि स्युः पाप योनयः स्त्रियो वैश्याश तथा शूद्रास्ते अपि यान्ति पराम गति। शूद्र भी, शूद्र किसको कहा है? कम बुद्धि वाले को, बेचारा पढ़ा लिखा नहीं है, कोई शास्त्रों का ज्ञान नहीं है, खेती बाड़ी करता है या कोई मजदूरी करता है, अपना गुजारा करता है, ऐसे व्यक्ति भी आजकल जो शूद्र का शब्द का अर्थ का अनर्थ कर दिया, वो तो बिल्कुल गलत है। भगवान ने इस विषय में तो कभी जाना भी नहीं कि इस अर्थ का अनर्थ कर देंगे लोग कि कोई कम बुद्धि वाला है या कोई कर्मचारी है, वर्कर है, क्लास है, मेहनत मजदूरी करता है, उसको तुम छुओ नहीं, पाप लगेगा। ये तो पौंगे पंडितों की बदमाशियाँ हैं। नहीं, कोई छोटा व्यक्ति है, छोटी बुद्धि का है, बुद्धि ज़्यादा नहीं है, शिक्षित ज़्यादा नहीं है, या कोई कंस्ट्रक्शन का काम करता है, कोई मजदूरी मेहनत करके खाता है, तो उससे तुम प्रेम नहीं कर सकते, उसको कभी गले नहीं लगा सकते। लगा सकते हैं, वो भी हमारा ही भाई है, हम सब एक पिता की संतान हैं। लेकिन समय के अनुसार शब्दों का विनाश हो जाता है या अर्थ का अनर्थ निकलने लगता है, तब गड़बड़ मचती है। यहां भगवान कहते हैं कि जो पढ़े लिखे नहीं है, जो मेहनत मजदूरी में लगे हुए हैं, उनको कमाने खाने के सामने ही कुछ फुर्सत नहीं मिलती, नहीं, वो भी मेरी शरण में मेरा नाम स्मरण करके मुझे मेरे धाम को आ सकते हैं, चाहे वो स्त्री हो, चाहे वैश्य हो या वैश्या भी हो, कोई कम पढ़ा लिखा हो, कोई वर्कर क्लास हो, उसको शूद्र कह के बोला है संस्कृत भाषा में। शूद्र का मतलब ही क्षुद्र से है, जो छोटा है, छोटी बुद्धि का है। इसमें यह नहीं कि आप उसको छुओ नहीं, प्रेम नहीं करो या उसको तिरस्कार करो, ये तो सब गड़बड़ वाली बात है समाज के ऊंचे अभिमानी आदमियों की। भगवान के हृदय में तो सब समान है। समम सर्वेषु भूतेषु, सारे भूत प्राणी मेरी दृष्टि में एक ही हैं। तो भगवान की दृष्टि में एक ही है, तो आपकी दृष्टि में भेदभाव क्यों है? भगवान ने तो चार डिवीजन बनाए समाज के, कि एक स्कॉलर क्लास होता है, एक वॉरियर मिलिट्री होती है, एक बिजनेसमैन होता है और एक वर्कर होता है। भगवान ने यह नहीं कहा आप लोगों से कि उस वर्कर क्लास को छूना नहीं, वो अछूत है।
नहीं, ये तो समाज में ये चारों डिवीज़न अपने आप बन जाते हैं। इस विषय में एक इशारा दिया है गीता में। लेकिन उसका अनर्थ कर देना आडंबरी लोगों का काम है। आडंबर फैलाने वालों का काम है। अपने अहंकार को बड़ा करने वालों का काम है। अपने को ऊँचा बतलाओ, दूसरों को नीचा बतलाओ, उनका काम है। स्वयं परमात्मा भी सभी को एक दृष्टि से देखते हैं। तो फिर ये आडंबरी लोग क्यों ये भेदभाव करते हैं? तो समाज में फिर विकार उत्पन्न होता है, बेमनुष्यता फैलती है, इसके जिम्मेदार फिर यही है। तो ये बीमारी को निकालना चाहिए। भगवान कहते हैं कि कोई भी क्यों ना हो, चांडाल भी क्यों ना हो, जो पापिष्ट है, नीचे से नीचे पाप करता है, वो भी मेरी शरण लेके, मेरा भजन करके और मुझे प्राप्त कर लेता है। किम पुनर्ब्राह्मणा पुण्या भक्ता राजर्षयस्तथा अनित्यम असुखम लोकम इमं प्राप्य भजस्व माम। तो फिर पवित्र ब्राह्मण कहा है जो आत्मस्वरूप हो गए ब्रह्मवेत्ता हो गए हैं। याद रहे, ब्राह्मण शब्द ब्रह्म से ही निकला है। ब्रह्म आत्मा को कहा है और ब्रह्म परमात्मा को भी कहा है, परम ब्रह्म कह के पुकारा है। लेकिन ब्रह्म शब्द आत्मा को भी बार बार शास्त्रों में कहा गया है। तो ये पवित्र ब्रह्म किसको कहा है? जो आत्मा की भावना पवित्र है, जिसकी कॉन्शियसनेस प्योरीफाइड है, भगवत भावित हो चुकी है पूर्णतया। भगवान कहते हैं, फिर उनका तो कहना ही क्या है? जिनकी भावना पवित्र है, जो पवित्र ब्राह्मण है बड़े बड़े संत हैं, ये पवित्र ब्राह्मण है। बड़े बड़े राजर्षि हैं, जनक महाराज जैसे, अमरीश महाराज जैसे, जो भगवान के शुद्ध भक्त भी हैं और पृथ्वी के सम्राट भी हैं, राजाओं की गद्दियों पर भी हैं, लेकिन भगवान के भक्त हैं, अनन्य भक्त हैं। ऐसे भक्तों के उदाहरण मिलते हैं भागवत के अंदर।
भगवान कहते हैं फिर ये जो दूसरे जो ऊंचे पदों पर पहले से स्थिर है, कोई प्रकाशवान हो गया है, परम ब्राह्मण है, पवित्र ब्राह्मण है, तो यदि ये मेरी शरण ले ले तो फिर इसका कहना ही क्या है? जब ये पाप योनि भी शीघ्रता से मुझे प्राप्त कर लेते हैं, फिर ये इतने एलिवेटेड, इतने ऊपर उठे हुए महात्मा जन हैं, चाहे वो निराकार में हो या दूसरे क्षेत्र में हो या अभ्यास कर रहे हो या सिद्धियों को प्राप्त कर रहे हो या जनक ऋषि जैसे निराकार के उपासक अष्टावक्र गुरु महाराज उनके किसी भी रूप से अगर ये मेरी शरण में आ जाए तो ये मेरा धाम प्राप्त कर लेते हैं, मुझे प्राप्त कर लेते हैं। शीघ्र, जब चांडाल भी शीघ्रता से, चांडाल बोले तो नीच, नीचे से नीचा पाप करने वाला व्यक्ति, वो भी मुझे मेरी शरण लेके, मुझे भज करके, मेरी सेवा शुश्रूषा करके शीघ्र ही मेरे धाम को प्राप्त कर लेता है, शाश्वत शांति को प्राप्त कर लेता है। तो फिर इन, इनका तो कहना ही क्या है? जो राजऋषि हैं, पवित्र ब्राह्मण हैं या मेरे भक्त हैं, भक्त भी सभी तो शत प्रतिशत शरण में नहीं होते। भक्त तो बहुत है भगवान के, लेकिन कोई तीस प्रतिशत शरण में है, सत्तर प्रतिशत संसार में है, कोई फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट संसार में है, कोई सेवेंटी फाइव परसेंट भगवान की तरफ है, लेकिन ट्वेंटी फाइव परसेंट अभी और भी उसकी इच्छाएं, भोग विलास बच गए। लेकिन यहां पर भक्त कहा है ऐसे लोगों को जो पूर्ण भक्त नहीं बने हैं। अगर वो शत प्रतिशत मेरी शरण में आ जाए तो वो भी शीघ्र ही मेरे धाम को प्राप्त करते हैं। किम पुनर्ब्राह्मणा पुण्या भक्ता राजऋषयस्तथा अनित्यम असुखम लोकम इमं प्राप्त भजस्व माम। फिर ये ये अनित्य और जो असुखम, यानी जिसमें सुख नहीं है, ऐसे संसार में आ करके क्यों नहीं मेरा भजन करेंगे? वो तो अवश्य मेरा भजन करते हैं, मुझे प्राप्त करते हैं, मेरे पास आ जाते हैं। अंत में नौवें अध्याय के अंत में जो प्रत्येक अध्याय में एक भगवान फूल जैसा खिलाते हैं, परम ज्ञान बांटते हैं, वो श्लोक है। इस श्लोक का आनंद लीजिए आज भी और इसके बाद आने वाले सत्संग में भी। ये बड़ा प्यारा श्लोक है। भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं, मनमना भव मद्भक्तो मद्याजी माम नमस्कुरु। हे अर्जुन, मेरे में मन वाला हो, मन मना हो, तेरे मन में 24 घंटे मेरी यादगार, मेरी स्मृति बनी रहे। 24 घंटे मनमना भाव। जैसे गोपियों के हृदय में, गोपियों के मन में सदैव भगवान श्याम सुंदर समाये रहते थे, ठीक वैसे ही। गोपियों का उदाहरण यहां पर बड़ा श्रेष्ठ है। गोपियां सभी काम करती थी, अपने घर का काम काज करती थी, खेतों पर जाकर भी काम काज करती थी, लेकिन भगवान को कभी नहीं भूलती थी। उनकी ऐसी लगन लगी हुई थी कृष्ण जी में कि एक पल को भी उनको भुलाना असंभव था। उनके पतियों के साथ भी रहते हुए भी कृष्ण को नहीं भुला पाती थी। सोते, जागते, उठते, बैठते, नहाते, धोते, दही बिलोते, रोटी बनाते, भोजन बनाते, खेतों पे काम करते, सभी समय उनका भगवान के स्मृति में गुजरता था। भगवान श्याम सुंदर को वो अपने मन से एक पल को भी नहीं हटा पाती थी। ऐसा मनमोहन ने उनका मन मोह लिया था। क्यों मोह लिया था स्पेशली उन गोपियों का? क्योंकि ये गोपियां साधारण नहीं थी। भगवान के साथ जो नित्य रास में आठ गोपियां, जो अष्ट सखी जिनको कहते हैं, ये भगवान की अंतरंगा शक्ति हैं, जो ब्रज के आसपास के, वृंदावन के आसपास गांव में प्रकट हुई, अहिरनियों के घरों में, गुजरियों के घरों में भगवान की लीला का आनंद लेने कि धराधाम पर भगवान क्या-क्या लीलाएं करते हैं उसका आनंद लेने। वो भगवान को नहीं छोड़ती, भगवान से नहीं बिछुड़ती। इनमें राधा जी भगवान की आह्लादनी शक्ति है, परम शक्ति है आठों के बीच में। भाई ललिता, विशाखा, वृंदा, जमुना इत्यादि, ये भगवान की शक्तियां चंद्रावली। लेकिन अनेकों गोपियां और भी हैं, ये भी भगवान की जन्म जन्म से भजन करने वाली आत्माएं हैं। भगवान को पति स्वरूप से मांगने वाली आत्माएं हैं, प्रेमी स्वरूप से आलिंगन करने वाली आत्माएं हैं। उनका भी जन्म इन घरों में हुआ, ब्रज के घरों में, और उनको भगवान कृष्ण मिले, उनके साथ महारास किए, होली खेली। भगवान ने अनेकों लीलाएं अनेकों तरह से अपने भक्तों को आनंद दिया और जाने के समय सबको अपने धाम को ले गए।
गोपियाँ जो भगवान श्री कृष्ण के प्यार में पागल थी, वो मुक्त हो गई इस संसार से। अष्ट गोपियों की बात नहीं कर रहा, भगवान की अंतरंगा शक्ति है, वो सदैव कृष्ण को घेरे रहने वाली शक्तियाँ हैं। वो कभी इस धाम में रहने का और इस धाम में, धाम का आ, असर उनके ऊपर नहीं होता, ये संसार का असर उनके ऊपर नहीं होता। वो अंतरंगा शक्ति भगवान की, भगवान के साथ आई आगे पीछे और भगवान की लीलाओं में आनंद लेकर के और भगवान के धाम को गई। लेकिन जो दूसरी गोपियाँ ब्रज के अंदर जितनी भी नारियाँ थी, तमाम भगवान की भक्त थी और वो भगवान के धाम को चली गई शरीर त्याग त्याग करके। इसमें संदेह नहीं, कृष्ण भगवान के प्रेम से जिसने दर्शन किए वो भगवान के धाम को चला गया। उनके दर्शनों का ही लाभ ये है, जिस किसी को भगवान श्री कृष्ण के एक झलक के दर्शन हो जाए वो इस संसार में नहीं रहेगा, चला जाएगा, भगवान के धाम को चला जाएगा। प्रहलाद महाराज को, प्रहलाद महाराज को, प्रहलाद महाराज को नहीं, नारद जी को, नारद जी को भगवान के एक झलक के दर्शन हुए थे प्रथम बार। लेकिन भगवान ने नारद जी को कहा था कि बालक, तुम पाँच वर्ष की अवस्था में इस बीहड़ जंगल में भूखे प्यासे तीन दिन के और मेरा, मुझे मिलना चाहते हो, मुझे मिलने के लिए डोल रहे हो जंगल में, वन में, जंगली जानवरों के बीच में, हा कृष्ण हा कृष्ण करते हो। मैंने तुम्हें मेरी एक झलक के दर्शन दिए, अब तुम रो मत, आँसू पोंछ लो। तुम मेरी झलक के प्यासे थे, मैंने दर्शन दे दिए, अब तुम मेरा भजन करो और शुद्ध होकर के मेरे धाम में आओ, वहाँ सदैव मेरे पास रहो, मेरे, मेरे अपना बन करके, मेरा पार्षद बन करके। उस समय अर्जुन, उस समय नारद जी दासी पुत्र थे एक जन्म में, तब की ये कथा है। सुखदेव गोस्वामी जी भागवत में ये कथा कहते हैं, परीक्षित महाराज को सुनाते हैं। नारद जी वेदव्यास जी को बतला रहे हैं, हिमालय के सरस्वती नदी के किनारे जहाँ वेदव्यास जी का आश्रम है, नारद जी गुरु हैं वेदव्यास जी के, कि हे नारद, भगवान के वाक्य हैं कि भगवान ने मुझे आकाशवाणी से अंतर्ध्यान होकर के ऐसा कहा कि हे नारद, तुम मेरी झलक के प्यासे थे, मैंने तुम्हें दर्शन दिए। लेकिन जब तक तुम शुद्धता पर नहीं आओगे, तुम्हारी भावना में पूर्णतया मेरा प्रेम नहीं भर जाएगा, तब तक तुम मेरे धाम में आने के हकदार नहीं। इसलिए तुम मेरा और भजन करो, फिर मेरे पास आ जाओ। वेद व्यास जी को बोलते हैं, नारद जी वेद व्यास जी के गुरु हैं कि वेद व्यास सारे शास्त्रों की रचना की, वेदों की, पुराणों की, सारे शास्त्र तुमने, संगीताएँ, सब कुछ उपनिषद, लेकिन फिर भी तुम उदास हो, उसका कारण क्या है? गुरुजी मेरी समझ में नहीं आ रहा मैं क्यों उदास हूँ। मुझे जितना लिखना था उतना मैंने लिखा है, गणेश जी ने लिखा है, मैंने बोला है, लेकिन मैं उदास हूँ, मैं खुश नहीं हूँ, मेरी समझ में नहीं आ रहा कारण क्या है। तब नारद जी ने कहा है कि क्या तुमने देव के नंदन भगवान श्री कृष्ण का की लीला वार्ताओं का, कथाओं का कुछ उल्लेख अपने शास्त्रों में कहीं किया है? पूर्ण रूप से नहीं। नाम तो मैंने कहीं कहीं लिया है, लेकिन पूर्ण रूप से उनकी लीलाएँ पूर्ण रूप से नहीं कहीं पर उद्धृत हुई हैं, लिखी हैं। तब नारद जी कहते हैं कि वेदव्यास, फिर तुम एक शास्त्र की रचना और भी करो जिसमें एकमात्र देवकी नंदन का, क्योंकि देवकी नंदन ही परमेश्वर हैं, वही परम पुरुष हैं, उनको ही पुरुषोत्तम कहा है, उनसे परे कुछ नहीं है, वो ही आदिर अनादि हैं। ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिरादिर गोविंद सर्व कारण कारणम, वही सभी कारणों के कारण है। उनकी लीलाओं का जब तक, उनकी कथाओं का जब तक तुम अपने शास्त्रों में लेखन नहीं दोगे तब तक तुम संतुष्ट नहीं होगे। मैं तुमको एक कथा कहता हूं, सुनो। नारद जी कहते हैं, एक जन्म में मैं एक दासी का पुत्र था। कुछ ब्राह्मणों ने चतुर्मास किए थे, चार मास चतुर्मास बारिश के महीने में करते हैं, चतुर्मास किए थे, तो मेरी मां उनके सेवा करती थी। उस समय मैं पांच वर्ष का था।
मेरी माँ थी और मैं था, दोनों उन ब्राह्मणों की, ब्राह्मणों के जहां पर छावनी थी वहां ही हम रहते थे। मेरी माँ उनके पानी भरती थी, उनके बर्तन साफ करती थी, आश्रम में झाड़ू लगाती थी, उनकी सेवा करती थी और हम गुजारा करते थे। एक दिन मेरी माता जब दूध निकालने गई गाय का ब्राह्मणों के लिए, तो उसको नाग ने डस लिया, वो मर गई। कुछ दिन के बाद ब्राह्मण भी चले गए, चार मास पूरे हो गए बरसात के, मैं अकेला रह गया। लेकिन वो ब्राह्मण भगवान श्री कृष्ण की जब कथा वार्ता करते थे तो मेरी मां भी बैठकर सुनती थी, मैं भी सुनता था। कभी कभी मैं उन महात्माओं की बची हुई थाली में झूठ को उनसे पूछकर मैं खा लेता था कि महाराज जी आपका थोड़ा प्रसाद बच गया, मैं खा लूं इसे? तो कहते थे खा ले बेटे, भगवान का प्रसाद है। तो उस प्रसाद का, उन वैष्णवों की बची हुई झूठ का प्रसाद का मुझे फल मिला। उनके मुखों से निकली हुई भगवान की वार्तालाप, भगवान के प्रति कथा, सत्संग होता था, उसका मुझे लाभ मिला कि भगवान की स्मृति सदैव मेरे हृदय में व्याप्त हो गई। ब्राह्मण, मेरी मां मर गई, ब्राह्मण लोग अपने अपने घरों को चले गए, मैं अकेला रह गया। लेकिन मैंने सोचा कि मैं भगवान श्री कृष्ण को प्राप्त करूंगा, जब मैं उनकी संतान हूं तो उनको प्राप्त करूंगा, मैं उनका अंश हूं। मैं निकल चल दिया जंगलों से, अहीरों की बस्तियों से, धनाढ्य बस्तियों से। रास्ते में मुझे सोने चांदी की खाने खजाने आए, उनको भी मैं पार कर गया। हीरे जवाहरातों के खजाने आए, उनको भी पार कर गया। और मैं बीहड़ जंगल में पहुंचा। यहां पर भगवान ने उनको एक झलक के दर्शन दिए थे। समय कम है। jai gopal।
ਲੂਜ਼ ਕਰੋ 10 ਮਿੰਟਾਂ ਵਿੱਚ।
ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ 12 ਪਾਉਂਡ weight ਲੂਜ਼ ਕੀਤਾ ਹੈ।
ਭਾਰ ਘਟਾਉਣ ਲਈ, ਸਟ੍ਰੈਸ ਦੂਰ ਕਰਨ ਲਈ ਤੇ ਆਪਣੀ ਐਨਰਜੀ।